भरतपुर के एक मैरिज होम में दुल्हन दूल्हे का इंतजार करती रही, लेकिन बारात नहीं आई। लड़के के पिता और भाई दूल्हे को बुलाने और मनाने के लिए गिड़गिड़ाते रहे, लेकिन दहेज के लड़के के पिता ने 11 लाख रुपए की मांग करते हुए बारात लाने की शर्त लगा दी। हालाँकि काफी इंतजार के बाद भी जब दूल्हे के पिता से बात नहीं बनी तो लड़की के पिता ने पुलिस थाने में दहेज मांगने की रिपोर्ट दर्ज करा दी। जानकारी के मुताबिक 4 मार्च को शादी होना तय हुई थी, जिसके लिए भरतपुर के एक मैरिज होम में इंतजाम किए गए। इस दौरान दुल्हन दूल्हे का इंतजार करती रही, लेकिन रात दो बजे तक बारात नहीं आई। लड़की का पिता भरतपुर पुलिस में कांस्टेबल है। लड़की के पिता ने आरोप लगाया है कि लड़का और उसके पिता 11 लाख रुपए लेकर ही शादी करने की बात कर रहे हैं। फिलहाल पुलिस उस पूरे मामले की जांच पड़ताल में जुट गई है।
करने से मना कर दिया कि हमें ग्यारह लाख रुपए चाहिए पहले, ठीक है ना, और ग्यारह लाख रुपए देंगे तो हम शादी के लिए आ जाएँगे वहाँ पे। और इस तरह की बात मतलब ये सामने आ रही है और वो शादी करने से बिल्कुल मना कर दिया।
आपको बता दें कि लड़के के पिता ने दहेज मांगा, जिसके बाद लड़की के पिता ने इस पूरे मामले पर दहेज का आरोप दर्ज करवा दिया है, मामला दर्ज करवा दिया है, जिसके बाद पुलिस अब आगे की कार्रवाई में जुट गई है। आपको बता दें कि आज भी लगातार दहेज उत्पीड़न हो रहा है और ये जो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, ये पूरी शादी की तैयारियां कर ली गई थी, लेकिन दूल्हा बारात लेकर नहीं पहुंचा। वहीं शादी का मंडप भी पूरी तरीके से सज चुका था, सभी यहाँ पर लोग मौजूद हो गए थे, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ 11 लाख रुपए दहेज की मांग की गई और लड़के पक्ष के लोग काफी ज्यादा परेशान हो गए, गिड़गिड़ाने लगे लड़के वालों के आगे, लेकिन उसके बावजूद भी दहेज की मांग नहीं रुकी। लगातार दहेज मांगने पर अड़े रहे लड़के वाले, जिसके बाद लड़की के पिता ने मामला दर्ज करवाया पुलिस थाने में। वहीं पुलिस अब इस पूरे मामले की जांच पड़ताल में जुट गई है। आपको बता दें कि आज भी लगातार दहेज उत्पीड़न हो रहा है, लगातार ऐसे मामले सामने आ रहे हैं, लगातार ये आज भी दहेज प्रथा चली आ रही है, जिससे कि लड़की पक्ष के लोगों को काफी दुख का सामना करना पड़ता है। कहीं ना कहीं ये जो प्रथा है हमारे समाज में एक एक लालच लोभियों जैसे लोग भरे पड़े हैं, जिससे कि ये जो प्रथा है पूरी तरीके से आ, आपको बता दें कि लगातार 11 लाख रुपए की मांग की जा रही है। दुल्हन दूल्हे का इंतजार करती रही, लेकिन उसके बावजूद भी बारात लेकर दूल्हा नहीं पहुंचा।